इस वीडियो में हम पाठ क्रमांक दस, विषय हिंदी, कक्षा नौवीं, अपराजय इस पाठ का स्वाध्याय हम देखने वाले हैं। तो चले शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, पाठ के आंगन में एक सूचना के अनुसार कृत्य कीजिए। क, केवल एक शब्दों में उत्तर लिखिए। एक, जिनमें चल फिरने की क्षमता का अभाव हो, इसका जवाब है लंगड़ा। दो, जिनमें सुनने की क्षमता का अभाव हो, इसका जवाब है बधिर। तीन, जिनमें बोलने की क्षमता का अभाव हो, इसका जवाब है गूंगा। चार, स्वस्थ शरीर में किसी भी एक क्षमता का अभाव होना, तो उसका जवाब है दिव्यांग। इसके बाद अगला सवाल हम देखेंगे, ख, पाठ में प्रयुक्त वाक्य पढ़कर व्यक्ति में निहित भाव लिखिए। तो इस प्रश्न का जवाब हम देखेंगे। एक और दो प्रश्न है ख में। तो एक, टांग ही काटनी है तो काट दो, तो इसका जवाब है अमरनाथ अपने स्वास्थ्य को लेकर परिवार वालों को चिंतित नहीं देख सकते थे। इस वाक्य से उनकी सकारात्मक सोच का पता चलता है। वे बड़ी ही हिम्मती और जीवन में आने वाली परेशानियों का सामना निडरता से करने के लिए तैयार थे। इसके बाद दो है, मैं जानता हूँ कि जीवन का विकास पुरुषार्थ में है, आत्महीनता में नहीं। तो जवाब है, इस वाक्य से अमरनाथ की सकारात्मक सोच का पता चलता है। दुर्घटना के बाद उनकी टांग काटी गई, फिर भी उन्होंने जीवन से संघर्ष करना छोड़ा नहीं। उन्होंने चित्रकारी व बागवानी को अपने जीने का जरिया बना लिया। फिर उनकी दाई बाह काट काट दी गई, फिर भी उन्होंने जीवन से हार नहीं मानी। इसके बाद उन्होंने शास्त्रीय संगीत सीखना शुरू किया, लेकिन बीमारी की वजह से उनकी आवाज़ भी चली गई। जीवन में इतना सब कुछ खो देने के बावजूद अमरनाथ दृढ़ निश्चयी व अपराजय थे। उन्होंने परिस्थितियों से कभी हार नहीं मानी, क्योंकि वे जानते थे कि जीवन का विकास पुरुषार्थ में है, आत्महीनता में नहीं। इसके बाद अगला सवाल है दो, हीन शब्द का प्रयोग करके कोई तीन अर्थपूर्ण शब्द तैयार कीजिए, जैसे आत्महीन, आत्महीन, च धन अधिकहीन, धनहीन, जनहीन, महत्व, महत्वहीन। इसके बाद अगला सवाल हम देखेंगे तीन, परिस्थितियों के सामने हार न मानकर उसे सहर्ष स्वीकार करने में ही जीवन की सार्थकता है, स्पष्ट कीजिए। जवाब है, जीवन में सुख दुख का चक्र निरंतर चलता रहता है। जिस प्रकार मनुष्य सुख के क्षणों को आनंदित होकर स्वीकार करता है, उसी प्रकार विकट परिस्थितियों को भी सहर्ष स्वीकार कर उसका सामना करना चाहिए। अपने जीवन को सुखमय बनाने के लिए उसे विकट परिस्थितियों में धैर्य के साथ काम लेना चाहिए। इसके बाद परेशानियों को सुलझाने का प्रयास करना चाहिए। कुछ परिस्थितियों दर्दनाक होती है, किंतु इसका अर्थ यह नहीं है कि व्यक्ति जीना ही छोड़ दे। उन परिस्थितियों का सामना करने के लिए उसे अपने आप को और अधिक सक्षम बनाना चाहिए। जीवन की सार्थकता इसी में है। इसके बाद अगला सवाल है लेखनीय। कला की साधना जीवन के दुखमय क्षणों को भुला देती है। इस विषय पर अपने विचार लिखिए। तो इसका जवाब है, जीवन में सुख दुख का चक्र निरंतर चलता रहता है। जिस प्रकार मनुष्य सुख के क्षणों को आनंदित होकर स्वीकार करता है, उसी प्रकार विकट परिस्थितियों को भी सहर्ष स्वीकार कर उसका सामना करना चाहिए। अपने जीवन को सुखमय बनाने के लिए उसे विकट परिस्थितियों में धैर्य के साथ काम लेना चाहिए। परेशानियों को सुलझाने का प्रयास करना चाहिए। कुछ परिस्थितियाँ दर्दनाक होती है, किंतु इसका अर्थ यह नहीं है कि व्यक्ति जीना ही छोड़ दे। उन परिस्थितियों का सामना करने के लिए उसे अपने आप को और अधिक सक्षम बनना चाहिए। जीवन की सार्थकता इसी में है। इसके बाद अगला है, कला की साधना जीवन के दुखमय क्षणों को भुला देती है। इस विषय पर अपने विचार लिखिए। तो इसका जवाब है, मनुष्य के जीवन में कला का विशेष महत्व है। कला मनुष्य के जीवन में आनंद का भाव प्रदान करती है। कला समझ का दर्पण है। कला का तात्पर्य केवल चित्रकला से नहीं, बल्कि नृत्य कला, गायन, वादन, मूर्तिकला, शायरी, कविता आदि अनेक कलाओं से है। मनुष्य के मन में स्वतंत्र भाव उत्पन्न होते हैं। उन भावों को वह प्रकट करना चाहता है और कला से अच्छा माध्यम कौन सा हो सकता है? शास्त्रीय नृत्य हो या लोक नृत्य, इनमें खोकर तन ही नहीं मन भी झूम उठता है। इसके बाद है अगला सवाल, सूचना के अनुसार कृत्य कीजिए, संजाल पूर्ण कीजिए। कैनवास पर बनते हुए चित्र फूलों के, पत्तों के, झरने के, हरियाली के। इसके बाद अगला सवाल है हमारा, तो रिक्त स्थान पूर्ण कीजिए। बनाए गए घर के पीछे फलों के पेड़ और घर के आगे फूलों का बगीचा। इसके बाद तीन है, परिच्छेद से ऐसे दो शब्द ढूंढकर लिखिए जिनका वचन परिवर्तन नहीं होता। तो इसका जवाब है माली और फल। इसके बाद अगला सवाल है चार, कला में अभिरुचि होने से जीवन का आनंद बढ़ता है, अपने विचार लिखिए। तो इसका जवाब है, प्रत्येक में कोई न कोई कला अवश्य होती है। यदि मनुष्य को अपने अंदर छिपी कला का ज्ञान बचपन में ही हो जाए तो वह उस कला को निखारने का प्रयास कर सकता है।
हृदय की गहराइयों से निकली अनुभूति जब कला का रूप लेती है तो कलाकार का अंतर्मन मानो जाग जाता है। कला में रुचि होने पर मनुष्य के जीवन में आनंद बढ़ता जाता है। अपनी इच्छा के विरुद्ध कार्य करने से मनुष्य अपने जीवन में केवल तनाव, दुख और कष्ट की ही अनुभूति करता है, परंतु अपनी रुचि अनुसार कला क्षेत्र में कार्य करने से उसका आत्मविश्वास बढ़ता है और उसे जीवन के सुखमय क्षणों का एहसास होने लगता है। इसके बाद से आसपास कला क्षेत्र में भारत रत्न उपाधि से अलंकृत महान विभूतियों के नाम क्षेत्र वर्षानुसार सूची बनाइए। तो नाम एम एस सुब्बालक्ष्मी, क्षेत्र है शास्त्रीय संगीत तज्ञ, वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे। उसके बाद है पंडित रविशंकर, सितार वादक, वर्ष है उन्नीस सौ निन्यानवे। उसके बाद है लता मंगेशकर, क्षेत्र है पार्श्व गायिका, वर्ष है दो हज़ार एक। उसके बाद है उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, क्षेत्र है शहनाई वादक, वर्ष है दो हज़ार एक। उसके बाद है पंडित भीमसेन जोशी, क्षेत्र है शास्त्रीय गायक, वर्ष है दो हज़ार आठ। उसके बाद है मौलिक सृजन, समाज के जरूरतमंद लोगों की मैं सहायता करूंगा विषय पर अपने विचार प्रकट कीजिए। तो जवाब है, हमारे समाज में समाज में कई ऐसे लोग हैं जो अपनी दैनिक आवश्यकताओं को पूरा करने में सक्षम नहीं है। ऐसे ज़रूरतमंद लोगों की सहायता के लिए सभी को एक ठोस कदम उठाना चाहिए। इसकी शुरुआत खुद से करना चाहूँगा और समाज के ज़रूरतमंद लोगों की सहायता करने में अपना पूर्ण योगदान दूंगा। रोगी का रोग दूर करके अशिक्षित को शिक्षा प्राप्त करने में मैं अपना पूरा सहयोग दूंगा, क्योंकि स्वस्थ समाज ही स्वस्थ देश का निर्माण करता है और देश के विकास में अपना योगदान देता है। इसलिए मैं निस्वार्थ भाव से समाज के ज़रूरतमंद लोगों की सहायता करके एक जिम्मेदार नागरिक बनूंगा। इसके बाद है पाठ से आगे दिव्यांग महिला खिलाड़ियों के बारे में जानकारी प्राप्त करके टिप्पणियां तैयार कीजिए। तो इसका जवाब आएगा, एक है प्रज्ञा घिल्डियाल, महिला एथलीट प्रज्ञा 100% लोकोमोटर से पीड़ित है। उन्होंने 2014 अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक्स आईपीसी गा ग्रां प्री तथा 2016 में Dubai Sharjah international athletics championship में सात पदक जीते। प्रज्ञा रियो पैरालंपिक में डिस्क थ्रो के फाइनल के ट्रायल के लिए भी चयनित हुई थी।
इसके बाद है मालती कृष्णमूर्ति होला। जवाब है, बेंगलुरु की इस अंतर्राष्ट्रीय पैरा एथलीट को एक साल की उम्र में लकवा मार गया था। नियमित उपचार के बाद उनके ऊपरी शरीर की शक्ति वापस आ गई, लेकिन निचला भाग अभी भी कमजोर है। होला ने खेलों में भाग लेना शुरू किया और बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया। डेनमार्क में हुई वर्ल्ड मास्टर गेम्स में उन्होंने 200 मीटर दौड़, शॉटपुट डिस्क और जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीते। आज उनके पास करीब 300 मेडल्स है। होला को अर्जुना अवार्ड और पद्मश्री सम्मानित किया गया है। तो इस प्रकार हमने यह स्वाध्याय पूरा कर लिया है। कोई दिक्कत हो तो आप comment बॉक्स में comment कर सकते हैं। तो अपराजय इस पाठ का संपूर्ण स्वाध्याय हमने लिख लिया है। कोई दिक्कत हो तो comment बॉक्स में आप comment कीजिए। धन्यवाद।